Namaskar Doston. दोस्तों, कहीं भी चुनावी रैली हो या फिर किसी भी प्रकार की रैली या भाषण देना हो, प्रधानमंत्री narendra modi हमेशा विकास की बात जरूर करते हैं। और जब विकास की बात करते हैं तो वो कांग्रेस पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाते हैं और कहते हैं कि कांग्रेस ने विकास नहीं किया है। ऐसे तमाम आरोप लगातार प्रधानमंत्री लगाते हैं। जैसे कि एक भाषण ये भी सुन लीजिए
कि कांग्रेस के राज में इतनी ही तेज गति से, इतने ही स्केल पर अलग-अलग क्षेत्रों में भ्रष्टाचार जरूर होता था।
वैसे तो दोस्तों यहाँ पर महाराष्ट्र के विकास को लेकर प्रधानमंत्री जी बात कर रहे हैं, लेकिन महाराष्ट्र की सीमाएं एक और राज्य से लगती हैं, गुजरात से। वहां से एक बड़ी खबर यह है कि वहां पर एक पुल गिर गया है। अब गुजरात में किसकी सरकार है? bjp की। मोदी जी खुद वहां के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं, लेकिन गुजरात में विकास कितना हुआ है और किस तरीके से विकास किया जा रहा है उसकी तस्वीरें लगातार सामने आती रहती हैं। गुजरात के आणंद में पुल गिरा है जिसमें दो लोगों की मौत हो गई है। वहीं अभी भी, अ, जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो चलाया जा रहा है और कहा जा रहा है कि हो सकता है कि मौतों का आंकड़ा बढ़ जाए, यानी कि और लोगों के मौत होने की पुष्टि हो जाए। ये पुल जो है वो बुलेट ट्रेन परियोजना के तहत उसका निर्माण किया जा रहा था, जो कि गिर गया और इसमें दो से तीन लोगों की मौत हो गई है। इससे पहले भी दो हज़ार बाईस में गुजरात के Morbi में पुल गिरा था जिसमें सौ से ज्यादा लोगों की जान चली गई थी और इसके बाद ये दूसरा बड़ा हादसा कहा जा रहा है। दोस्तों, मोदी सरकार बुलेट ट्रेन चलाने के लिए महाराष्ट्र और गुजरात के बीच पुल बना रही थी और इस तरीके से अगर पुल बनाए जाएंगे तो बुलेट ट्रेन चलाने में अभी बहुत साल लग जाएंगे। मुंबई अहमदाबाद के बीच जो बुलेट ट्रेन कॉरिडोर बनाना है उसके लिए गुजरात में बीस पुल बनाए जाने हैं। बीस में से करीब बारह पुल बन चुके हैं। जो ये पुल गिरा है वो ही बारहवां पुल बताया जा रहा था। इस बुलेट ट्रेन परियोजना के तार महाराष्ट्र से भी जुड़े हुए हैं। कुछ देर पहले जो आपने भाषण सुना वहां पर महाराष्ट्र के विकास की ही बात मोदी जी कर रहे थे, बड़े-बड़े वादे कर रहे थे। लेकिन मोदी जी की जहां-जहां सरकार होती है, चाहे वो गुजरात हो, बिहार हो, उत्तराखंड हो या कोई भी जगह, जहां-जहां bjp की सरकार है वहां पर पुल गिरना या फिर एयरपोर्ट टर्मिनल का गिरना, उसकी छत का गिरना या फिर अयोध्या को लेकर जीत पर इतनी आश्वस्त bjp का राम मंदिर से पानी टपकना। राम मंदिर को लेकर bjp बड़े-बड़े वादे करती थी। लोकसभा चुनाव में भी राम मंदिर के मुद्दे को खूब भुनाया गया और उसके, अ, राम मंदिर के मुद्दे पर ही वोट मांगा गया। लेकिन कुछ दिनों पहले ही खबर आई थी कि राम मंदिर की छत टपक रही है। इतना ही नहीं, रोड जो है, सड़कें, वहां की भी हालत कितनी खराब है उसकी तस्वीरें भी सामने आई थी। मोदी सरकार जहां भी हो, bjp सरकार कहीं भी हो, वहां पर विकास के हाल क्या हैं, विकास किस तरीके से किया जा रहा है, उसकी तस्वीरें, खबरें हमेशा सामने आती रहती हैं।
किस तरीके से मोदी जी हमेशा अपने भाषण में विकास की बातें करते हैं, भारत को सर्वश्रेष्ठ बनाने की बात करते हैं, लेकिन अगर मोदी जी की सरकार में ही ऐसे विकास होंगे तब तो फिर भारत सर्वश्रेष्ठ बन चुका। मोदी जी जिस तरीके से विपक्ष पर, खास तौर पर कांग्रेस पर आरोप लगाते हैं भ्रष्टाचार का कि उन्होंने कोई विकास नहीं किया है, लेकिन मोदी सरकार या फिर बीजेपी सरकार में कैसा विकास हो रहा है उसकी तस्वीरें तो आप खुद भी देख रहे हैं। इसी मुद्दे पर कांग्रेस ने भी ट्वीट किया है, क्या लिखा है वो भी जान लीजिए। कांग्रेस ने लिखा है कि narendra modi का भ्रष्टाचार मॉडल, गुजरात में बुलेट ट्रेन के लिए बनाया गया पुल गिर गया, इसमें दबकर दो लोगों की मौत हो गई। ये घटना narendra modi के भ्रष्टाचार मॉडल की गवाह है। narendra modi का साफ एजेंडा है, खूब खाओ मुझे भी खिलाओ, दोस्त को अमीर बनाओ। इसके अलावा मनोज कुमार लिखते हैं कि गुजरात के आणंद में बुलेट ट्रेन योजना में शामिल एक निर्माणाधीन पुल गिर गया, इसमें कई मजदूरों के मलबे में दबे होने की खबर है। बुलेट ट्रेन प्रोजेक्ट के निर्माण में इस तरह से पुल का गिरना देश के भविष्य के लिए खतरे का संकेत है। श्रुति धोरे लिखती हैं, आणंद में बुलेट ट्रेन परियोजना का एक निर्माणाधीन पुल ढह गया। भाजपा शासन में भ्रष्टाचार खतरनाक हो गया है क्योंकि एक के बाद एक पूरे देश से भाजपा शासित राज्यों में घटिया बुनियादी ढांचा ढहता जा रहा है। मुझे पूरी उम्मीद है कि यहाँ कोई जान का नुकसान नहीं हुआ होगा। हालांकि दो से तीन लोगों के मरने की खबरें सामने आ रही हैं। तो वहीं नेता क्लिक्स नाम के एक यूजर लिखते हैं, आणंद गुजरात में जो निर्माणाधीन रेल ब्रिज गिर गया है, इस हादसे में दो लोगों की जान गई है। इसके पीछे रेल मंत्री अश्विनी जी का कोई हाथ नहीं है, प्रधानमंत्री मोदी जी का तो दूर दूर तक कोई नाता नहीं है। मजे की बात यह है कि जब हादसा हुआ तो मोदी जी गुजरात में थे ही नहीं। इसके अलावा राजेंद्र विश्वकर्मा नाम के एक यूजर लिखते हैं, गुजरात मॉडल, आणंद में बुलेट ट्रेन परियोजना का निर्माणाधीन पुल गिर गया, दो मजदूर की मौत, लेकिन न्यूज चैनलों पर सुई पटक सन्नाटा है क्योंकि खबर भ्रष्टाचार के मॉडल प्रदेश से है। तो वहीं मोहम्मद साबिर हुसैन लिखते हैं, अरे इस तरह आणंद गुजरात में बुलेट ट्रेन परियोजना का निर्माणाधीन पुल ढह गया, इतना भी क्या हल्ला करना, राष्ट्र के बारे में सोचिए, राष्ट्र बलिदान मांग रहा है। गुजरात की डबल इंजन सरकार को Morbi से फर्क नहीं पड़ा तो आणंद में पुल गिरने से क्या फर्क पड़ेगा। तो वहीं मोहम्मद शमीम खान जो कि कांग्रेस के नेता भी हैं वो लिखते हैं, और इस तरह आणंद गुजरात में बुलेट ट्रेन परियोजना का निर्माणाधीन पुल ढह गया, डबल इंजन की सरकार, वर्षों से गुजरात में भाजपा की सरकार, केंद्र में तीसरी दफा भाजपा की सरकार, पर इन ढहते पुलों के लिए नेहरू जी जिम्मेदार। जुमले की हकीकत खुद देख लीजिए। तो दोस्तों लगातार मोदी जी अपने कार्यकाल में विकास के तमाम वादे करते हुए देखे गए हैं और विकास की जो चीजें हैं वो भी गिनवाते रहते हैं जनता के बीच जाकर, और ये भी कहते हैं कि कांग्रेस ने या फिर विपक्षियों ने कोई भी विकास नहीं किया है, उल्टा भ्रष्टाचार किया है। लेकिन अब मोदी जी इस गुजरात मामले पर क्या बोलेंगे ये फिलहाल हम नहीं जानते, लेकिन जिस तरीके से बुलेट ट्रेन परियोजना की जो शुरुआत है वो देखी जा रही है, इससे तो यही लगता है कि विकास जो है वो कितनी तेज गति से भारत में आएगा। इस खबर पर जो भी आपकी राय हो वो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।